सारी मर्यादाएँ भंग कर चुके हैं। आप देखिए किस तरह से मार्शल के साथ गुंडागर्दी का व्यवहार, सदन के ऊपर चढ़ के पेपर फेंकना, धक्का मुक्की में एक विचारों का आदान प्रदान सदन के अंदर होना चाहिए, ना कि गुंडागर्दी करनी चाहिए। दिल्ली, पूर्वी दिल्ली नगर निगम को ही नहीं, वो पूरी दिल्ली के तीनों निगम को, देश के ही नहीं शायद दुनिया का सबसे गंदा निगम बनाना चाहते हैं, क्योंकि भारत ही नहीं पूरे विश्व के पटल पर हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक वो छाप छोड़ी है।
नमस्कार, मैं जितेंद्र प्रसाद, superfast news में आपका स्वागत है। राज्यसभा में जो घटना हुई जिसके बाद से आठ सांसदों को निष्कासित कर दिया गया है, उससे भारत का छवि बहुत खराब हुई है। हमारे साथ शाहदरा उत्तरी क्षेत्र के पूर्व चेयरमैन प्रमोद गुप्ता जी, हम उनसे जानने का प्रयास करेंगे कि इससे क्या राजनीतिक परिदृश्य में राजनीतिक नेताओं की छवि खराब नहीं हुई है। प्रमोद जी, आपका स्वागत है। प्रमोद जी, ये जो परसों राज्यसभा में जो हुआ है, उससे क्या राजनीतिक लोगों की छवि खराब नहीं हुई है?
देखिए, मैं आपकी आधी बात से इसमें सहमत हूँ। सर्व राजनीतिक दलों की या राजनीतिक लोगों की छवि खराब नहीं हुई है, मगर कुछ लोग या कुछ दल कह सकते हैं जो सारी मर्यादाएं भंग कर चुके हैं, सारी विचार, सारे संस्कार भंग कर चुके हैं, जिसमें ख़ास तौर पर मैं आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह के बारे में कहूँगा। और इस पूरी पार्टी का ही कल्चर ऐसा है, क्योंकि हम निगम में भी इनको भुगत रहे हैं। आप देखिए किस तरह से मार्शल के साथ गुंडागर्दी का व्यवहार, सदन के ऊपर चढ़ के पेपर फेंकना, धक्का मुक्की, या एक विचारों का फ़र्क है हमारे बीच में, आपके बीच में, एक विचारों का आदान प्रदान सदन के अंदर होना चाहिए, ना कि गुंडागर्दी करनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं। और मुझे इस घटना को देख के तुरंत अपने निगम के अंदर की भी एक घटना याद आ रही है। पिछले वर्ष निगम के अंदर भी इसी प्रकार से हमारे महापौर के साथ इन्होंने बदतमीजी करने की कोशिश की। उसके बाद वहाँ कुछ व्यवस्थाएं लगाई गई, उन व्यवस्थाओं में जो मार्शल थी उस मार्शल के साथ इन लोगों ने धक्का मुक्की की, खुद लात और घूंसों से मेरे समक्ष उस महिला के सामने मारपीट सिक्योरिटी गार्ड जो मार्शल थी उसके साथ की गई थी। तो ये आचरण इस पार्टी के नेताओं का है, इन पार्टी के लोगों का है, जो ऐसा आचरण रखते हैं, समाज को, देश को, दिल्ली को क्या दिशा देंगे।
अच्छा, बात करें तो आप तो शाहदरा उत्तरी क्षेत्र के चेयरमैन भी रह चुके हैं। आम आदमी पार्टी कह रही है कि पूर्वी दिल्ली नगर निगम दिल्ली देश के सबसे गंदे शहरों में है, इसका क्या कारण है?
हाँ, वो चाहते तो शायद ऐसा ही है। मुझे लगता है कि दिल्ली, पूर्वी दिल्ली नगर निगम को ही नहीं, वो पूरी दिल्ली के तीनों निगम को देश के ही नहीं शायद दुनिया का सबसे गंदा निगम बनाना चाहते हैं, क्योंकि वहाँ पर उनकी सरकार नहीं है। क्योंकि वो सिर्फ एक ही चश्मे से देखते हैं कि वोट कैसे मिले और जिन लोगों ने वोट दिया है उनको हम किस तरह से बरगलाएं, बेवकूफ़ बनाएं, घुमाएं। मगर दिल्ली के बादशाह कहने वाले मुख्यमंत्री जी, आप अपने आप को जान लीजिए, समझ लीजिए कि दिल्ली की जनता है, ये पढ़े लिखे और समझदार लोग हैं, ये अब आपके झांसे में और आने वाले नहीं हैं। उन्होंने बखूबी देख लिया है कि दिल्ली निगम को पंगु बनाने के लिए आप आर्थिक रूप से कैसे कैसे शिकंजे निगम पर कस रहे हैं। आप कोई बजट नहीं दे रहे, निगम को हर तरह से परेशान कर रहे हैं, सहयोग करना तो बहुत दूर की बात है।
इन सब चीज़ों से तो कुल मिलाकर के दिल्ली की जनता का नुकसान हो रहा है कि अगर मान लीजिए आम आदमी पार्टी और बीजेपी की वजह से अगर दिल्ली का नुकसान हो रहा है, एमसीडी को फंड नहीं मिल पा रहा है, आप कह रहे हैं फंड नहीं मिल पा रहा, वो कह रहे हैं हम पूरा फंड दे रहे हैं, तो आगे क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, निश्चित तौर पर इस तरह के जब चीज़ें होती हैं, जो भी पैसा मिलेगा वो लोगों के कार्यों में ही लगेगा, जनता के हित में लगेगा, समाज के हित में लगेगा। न देने से निश्चित ही लोगों का नुकसान है, समाज का, क्षेत्र का, सबका नुकसान है। और वह नुकसान करके ही लोगों के साथ बुरा करके वो ये दिखाना चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी शासक निगम के अंदर लोगों का नुकसान हुआ, वो यह दिखाने की कोशिश है। मगर हम सब निगम पार्षद बहुत ही मेहनती और अपनी पूरी ऊर्जा के साथ लगे हुए हैं, वो आपकी इस साजिश को कामयाब होने वाले नहीं देंगे, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े।
आखिरी सवाल कि आप राजनेताओं की छवि के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, मैं एक ही संदेश देना चाहूँगा कि आज भारत ही नहीं पूरे विश्व के पटल पर हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक वो छाप छोड़ी है कि वह अपना जन्मदिन भी अगर मनाते हैं तो उनकी एक लाइन होती है कि अगर मुझे जन्म दिवस की शुभकामनाएं देना चाहते हैं तो किसी गरीब के चेहरे पर मुस्कान लेके आओ। ऐसा संदेश, ऐसा विचार उनका है जिसके निमित्त अभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, आपने देखा हो, पूरा सेवा सप्ताह के रूप में मनाया, ना कि केक काटकर और पार्टियां करके। इससे पहले पार्टियों का, राजनीतिक दलों का इस तरह का कल्चर रहा है। तो ऐसा प्रधानमंत्री देश को एक ऐसी दिशा दे रहा है कि जब सदन में जाता है तो नतमस्तक होके जाता है, तो एक ऐसे भाव के साथ है। तो निश्चित राजनीतिक गरिमाओं में ऊंचाई आई है। आज हमें गौरव है ऐसे नेता पर कि जो भारत ही नहीं पूरे विश्व में मान और सम्मान भारत का ऊपर उठाया है। अगर साथ साथ संजय सिंह जैसे और केजरीवाल जैसे इन नेताओं ने पूरी भरसक प्रयास किया है कि राजनीति की छवि डाउन हो, नेताओं का छवि गिरे, मगर दिल्ली की और भारत की जनता अब समझ रही है, वो मोदी जी की राह पर चल रही है और मोदी जी निरंतर आगे बढ़ते हुए भारत को विश्व के पटल पर आगे बढ़ाएंगे।